Hello friends, welcome to Krutika's online tutorials. आज मैं आपको खजूर पाक यानी कि datesnuts की विंटर स्पेशल recipe सिखाने जा रही हूँ। We will be making this recipe without any added sweeteners. पाँच टेबलस्पून्स घी गरम कीजिए, उसमें चॉप किए हुए आलमंड्स को रोस्ट करना है। हम अपनी recipe में बादाम, काजू और पिस्ता का इस्तेमाल करने वाले हैं। आप चाहें तो कोई और नट्स भी ऐड कर सकते हैं। हमें अपनी recipe में टोटली 1.5 कप्स मतलब कि डेढ़ कप नट्स चाहिए होगा। प्रपोर्शन आप अपनी मर्जी से चूज़ कर सकते हैं। नट्स को मीडियम साइज्ड पीसेस में चॉप कर लेना है। सबसे पहले हम आलमंड्स डालेंगे, उसके बाद पिस्ता और फिर काजू डालेंगे। नट्स क्रिस्प हो जाए तब तक उसे धीमी आंच पर पकाना है। इसे लगभग फाइव टू सेवन मिनट्स लगेंगे। फ्लेम को स्लो ही रखना है, तभी हमको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। देखिए हमारे नट्स इस तरह से रोस्ट हो चुके हैं। इसे स्पून से अलग प्लेट में निकाल दीजिए। जो भी एक्सेस घी है उसे नॉनस्टिक में ही रहने दीजिए। अब हमें दो कप्स खजूर लेने हैं जिसके सीड्स को निकाल देंगे। मैंने यहाँ पर ब्लैक कीमिया डेट्स का यूज़ किया है। जो एक्सेस घी बचा था उसी में डेट्स को सात से आठ मिनट तक स्लो फ्लेम पे कुक कर लेना है। हमने इस recipe में प्रीमियम क्वालिटी के ब्लैक डेट्स को यूज़ किया है जो कि काफ़ी स्वीट होता है, इसीलिए हमें कोई भी शुगर, जैगरी या एडेड स्वीटनर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। खजूर को भी हमें सात से आठ मिनट तक स्लो फ्लेम पर पकाना है। फ्रेंड्स, नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मैं जो भी नए वीडियोस पोस्ट करूं उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। बाजू में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें। देखिए हमारा खजूर पक चुका है। अब हम इसमें नट्स मिला देंगे। फ्रेंड्स, मैंने अपने चैनल पर Nachani oats dosa, corn chaat, rose almond kalakand, lemon tea, sponge rasgullas जैसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ दी हुई है जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। आप उन्हें भी ज़रूर रेफर कर दीजिएगा। देखिए नट्स मिक्स हो चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और 10 मिनट तक उसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। एक एल्यूमिनियम या ग्लास का कंटेनर ले लीजिए। आप इसे बटर पेपर या पार्चमेंट पेपर से लाइन कर सकते हैं। खजूर पाक को इसमें ट्रांसफ़र कर दीजिए और बराबर से प्रेस करके इसे स्ट्रेटन कर दीजिए। आप चाहें तो ऊपर से और भी नट्स डालकर डेकोरेट कर सकते हैं। अब कुछ घंटे उसे कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये कम्प्लीटली सेट हो जाए उसके बाद हम इसके पीसेस कर देंगे और फिर ये सर्विंग के लिए रेडी है। I hope you enjoyed learning और यहाँ स्क्रीन पर है आपके लिए नेक्स्ट वीडियो।